औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बनाने लगे हैं सब्ज़ी के पकौड़े। बहुत ही मज़े के बनाऊंगी और आप यकीन करें कि ये सब इतने ज़्यादा पसंद करेंगे आपके घर में। तो इसके लिए recipe आपने एंड तक देखनी है। तो चलें अपनी recipe स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपने ले लेना है खूबसूरत सा बाउल। इसमें हम सब्ज़ियाँ शामिल करेंगे। बंद गोभी डालेंगे। हाफ़ मैंने बंद गोभी ली थी, मेरे पास बड़ी साइज़ की थी तो मैंने हाफ़ ले लिया। हरा धनिया डाल रही हूँ, हरी मिर्ची इसमें मैं शामिल करूँगी। हरी मिर्ची थोड़ी सी हम ज़्यादा इसमें शामिल करेंगे। इसके अलावा एक अदद मेरे पास चॉप की हुई प्याज है। आपके पास इसके अलावा कोई भी सब्ज़ी आपके घर में मौजूद है तो आप इसमें डाल सकते हैं। शिमला मिर्च हो गई, गाजर हो गई, मटर हो गई। मटर अगर आपने डालना है तो आपने उसको बॉयल करना होगा। ये तमाम चीज़ें डालने के बाद अच्छी तरह से मैंने इसको मिक्स कर लिया। आप कुछ मसाले डाल लेते हैं। कुटा हुआ मेरे पास धनिया था और कुटा हुआ ज़ीरा है। ये एक एक चम्मच भर के दोनों डालेंगे। और इसके अलावा कुछ स्पाइसेस डाल लेते हैं। पिसी हुई लाल मिर्च हाफ़ टी स्पून डालूँगी। हाफ़ टी स्पून ही इसमें मैं नमक इसका शामिल करूँगी। इसके अलावा कुटी हुई लाल मिर्च जो मेरे पास पड़ी है वो थोड़ी सी हम डालेंगे और अजवाइन डालूँगी मैं इसमें। ये तमाम चीज़ें डालने के बाद, मसाले डालने के बाद आपने बहुत अच्छे तरीके से इसको मिक्स करना है। आप यकीन करें कि ये पकौड़े इतने मज़े के बनने वाले हैं, सब्ज़ी के पकौड़े के जो जो खाएगा वो आपकी तारीफ़ ज़रूर करेगा। अच्छी तरह से इसको मिक्स करना है, सारे मसाले सब्ज़ी के साथ अच्छी तरह से लग जाएं। अब मैं आपको बता दूं कि मेरे पास बेसन पड़ा हुआ है। बेसन को अच्छी तरीके से मैंने छान लिया था। छानने के बाद एक कप मेरे पास बेसन था। अब वो बेसन हम इसमें डाल देंगे जी। तो आराम से पहले थोड़ा सा बेसन डालूंगी और हाँ हाफ से भी ज़्यादा कप हम इसमें डाल देंगे। थ्री बाई फोर कप हम इसमें डाल के अच्छी तरह से इसको आपने मिक्स करना है। अभी पानी वगैरह बिल्कुल भी नहीं डालना। चम्मच की मदद से कर लें, हाथ की मदद से कर लें, जिस तरह आपको आसान लगता है। और थोड़ा सा मैं पानी डालूंगी। पानी डालने के बाद अब आपने अच्छी तरह से इसकी करनी है मिक्सिंग। बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं करना और बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं करना, ठीक है। अच्छी तरह से मैं इसकी मिक्सिंग कर रही हूँ। थोड़ा सा पानी और, तकरीबन मेरा इसमें हाफ़ कप पानी इस मिक्सचर में चला गया था। और अच्छी तरह से अब दोबारा इसको मिक्स करते हैं जी। तो ये देखें बहुत अच्छी तरह से बैटर इसका तैयार हो गया था। इसको अच्छी तरह से मैंने मिक्स करके पाँच से दस मिनट के लिए रेस्ट दूंगी, ये देख सकते हैं आप। और उसके बाद हम अब इसके पकौड़े बनाना स्टार्ट करते हैं। इस तरह हाथ की मदद से लूँगी और आपने इसको इस तरह प्रेस करना है। प्रेस लाजमी करना है कि ये पकौड़े की शेप भी आएगी और ये कबाब की शेप भी आपको देगा। तो पैन मैंने पहले से गर्म होने के लिए रख दिया था, उसमें ऑयल डाल के अच्छी तरह से ये गर्म हो गया। अब हम इसमें जो हमने ये बनाया है सब्ज़ी का बैटर, ये इसमें डालेंगे।
बहुत हल्के हाथ से आपने डालना है, बहुत ज़्यादा मोटे भी नहीं करने और बहुत ज़्यादा बारीक भी नहीं, जी छोटे भी नहीं करने, ठीक है जी। तो मैंने डाल दिया। अब बिल्कुल भी इसको आपने छेड़ना नहीं है, बिल्कुल भी आप भूल जाएं दो से तीन मिनट के लिए, जब तक ये नीचे से अच्छी तरह से ब्राउन ना हो जाए। तो चलें, दो मिनट गुजर गए। दो मिनट के बाद ये देखिए मैंने इसकी साइड चेंज की और कितने खूबसूरत कलर इसका ब्राउन ब्राउन कलर आ गया था, माशाल्लाह माशाल्लाह, आप देख सकते हैं। अब मैं दूसरी साइड भी इसकी करवट चेंज करूंगी और इसी तरह से मैंने एक जो मैंने जो सबसे पहले डाला था वो बन गया था, तो मैंने इसको एक साइड पे उतार दिया। आराम आराम से मैं ये सारे निकाल लेती हूँ। अब ये देखें कितने मज़े के ये लग रहे थे। इसी तरह से हम बकाया भी तैयार कर लेते हैं। अच्छा, एंड में बस मेरे पास दो पकौड़ों का मिक्सचर रह गया था, वो मैंने आपके सामने दोबारा से इस तरीके से डाल दिया जी। तो ये देखिए recipe हमारी हो गई बिल्कुल तैयार। कितने मज़े के ये लग रहे हैं, इस तरह लग रहा है जैसे आप सब्ज़ी के चपली कबाब खा रहे हैं। और मैंने इसको खूबसूरत सी प्लेट में भी सर्व कर दिया है। आज की आसान सी recipe उम्मीद करती हूँ कि आपको ज़रूर पसंद आएगी।
प्लीज़ पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज के लिए इतना ही। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ मुलाकात होगी एक और न्यू recipe के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।